देखिए ये रोड है और ये रोड पर ही train खड़ी है, देख सकते हैं आप। आपको भी पता है कि train रोड पर भी चलती है, तो आप देख लीजिए train रोड पर भी चलती है। बगल बगल से गंदगी निकाल के बीच में रख दिया गया है। आधे इधर जाओ और आधे इधर आओ, बाकी मेरे पीछे आओ। इधर रेलगाड़ियों का मेला लगा है। ये है कोचों का हॉस्पिटल, जिसे कहा जाता है कोच केयर सेंटर। यहाँ पे सारे बीमार कोच जो है वो यहाँ पे आते हैं, उनकी दवा दारू होती है।
सन 1903 की बात है जब महज 2 प्लेटफॉर्म के साथ इस railway station को आम यात्रियों के लिए खोला गया था। ग्रीक, रोमन कैथोलिक, भारतीय, इस्लामिक वास्तुकला के अनुपम उदाहरण वाली इस इमारत को मुगल काल के प्राचीन वास्तुशिल्प के आधार पर बनाया गया था, जिसे देखकर आप भी महसूस करते होंगे कि इसकी बनावट में कहीं न कहीं मस्जिद और किले जैसी झलक प्रतीत होती है। हालांकि 3 साल पहले तक स्टेशन की इमारत लाल रंग की थी। वर्ष 2016 में स्टेशन का नवीनीकरण हुआ और भव्यता वैसी ही रही, सिर्फ इमारत पर गेरुआ रंग चढ़ गया। 2 प्लेटफॉर्म के साथ नई इमारत को वर्ष 1903 में आम यात्रियों के लिए खोला गया था। स्टेशन की इमारत में अलग-अलग 6 मीनार भी दिखती हैं। यह मीनार railway station पर पानी आपूर्ति के लिए बहुत काम आती थी। जिस तरह आज पानी की आपूर्ति के लिए बड़ी-बड़ी टंकियां बनी होती हैं, उसी तरह उस दौर में railway station पर इन मीनारों में जल संचयन होता था।
देखो यहाँ पे एक चीज़ आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर सबसे बढ़िया चीज़ जो देखने वाली है वो ये देखो, यहाँ पे बोर्ड की ऐसी की तैसी हो गई है और दिल्ली मेट्रो का जहाँ पे साइन है वहाँ पर कबूतरों का घर हो गया है। पूछताछ केंद्र का एरो जो है वो टूट गया है। प्लेटफॉर्म की ओर की तरफ जो है वो लाइटें गिर गई है। कई सारी मुश्किलें यहाँ पर आपको मिलेगी। बाकी ये है पुरानी दिल्ली का railway station और यहाँ पर स्वागतम का बोर्ड भी लगा है।
1993 में दिल्ली विकास प्राधिकरण द्वारा इस भवन को नगरीय धरोहर पुरस्कार प्रदान किया गया था। इतना ही नहीं, यह इमारत पर्यावरण संरक्षण की भी मिसाल है।
प्लेटफॉर्म में अंदर चलने से पहले सबसे पहले लेना होगा आपको प्लेटफॉर्म टिकट। तो प्लेटफॉर्म टिकट ले लेते हैं, फिर अंदर की तरफ चलते हैं और आपको बाकी चीज़ें दिखाते हैं।
Attention please, train number 04459, Delhi Junction.
ये है टिकट काउंटर। तो प्लेटफॉर्म टिकट के लिए आपको जाना पड़ेगा दूसरे वाली बिल्डिंग में, क्योंकि ये वाली बिल्डिंग में प्लेटफॉर्म टिकट नहीं मिलता। यहाँ पे आपको टिकट मिलेगी, रिजर्वेशन कराना है तो आप करा सकते हैं, और अगर आपको जनरल कोच की टिकट चाहिए तो वो आपको यहाँ पर मिलेगी। आपको प्लेटफॉर्म के लिए जाना पड़ेगा दूसरी बिल्डिंग में। तो चलिए चलते हैं। वो वाली में मिलेगी मुझे लग रहा है प्लेटफॉर्म टिकट।
दरअसल वर्ष 1854 में ईस्ट इंडिया रेलवे कंपनी के जनक रोनाल्ड मैकडोनाल्ड स्टीफंस ने कलकत्ता से इलाहाबाद और दिल्ली होते हुए लाहौर तक रेल लाइन बिछाने की परिकल्पना की थी। बाद में इसे बदलाव करते हुए दिल्ली के बजाय मेरठ के रास्ते रेलवे लाइन बिछाने का प्रस्ताव आया।
ये है वेटिंग रूम का एरिया, यहाँ पर आप देख सकते हैं बोर्ड लगा हुआ है, ये वेटिंग रूम का एरिया है। और यहाँ पे रिटायरिंग रूम भी है और यहाँ पर और भी कई सारी चीज़ें, तरह तरह के प्रतीक्षालय हैं। जैसा आपको पता है IRCTC ने कई तरह के लग्जरी वेटिंग रूम्स और कई सारी चीज़ें नई शुरू किया हुआ है। होटल्स या रूम्स वगैरह भी ऐसी मिलते हैं आपको IRCTC की तरफ से, वो सारी चीज़ें हैं। यह पुरानी दिल्ली के बाहर का नज़ारा कुछ ऐसा railway station का, और वो ऊपर जो आप देख पा रहे हैं वो सारे रिटायरिंग रूम्स हैं। और रिटायरिंग रूम कैसे बुक करना है, कहाँ का रिटायरिंग रूम्स होते हैं, इस पर मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा। और जयपुर और आगरा का रिटायरिंग रूम ऑलरेडी मैं भी उसका वीडियो पब्लिश कर चुका हूँ, तो आपने अगर अभी तक नहीं देखा तो उसको आप देख सकते हैं। यहाँ का भी मैं वीडियो एक बनाऊँगा थोड़ा समय के बाद। यह बिल्डिंग्स थोड़ा सा जर्जर हो रही है, इधर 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 देख सकते हैं आप। और यहाँ पर मिलेगा आपको प्लेटफॉर्म टिकट, इस वाली बिल्डिंग में, इसे बोलते हैं पुरानी बिल्डिंग। नाम है पुरानी और कलाकृति कितनी गजब की है, देखो ऊपर। ये है प्लेटफॉर्म टिकट काउंटर, तो ये है प्लेटफॉर्म टिकट काउंटर और हमने टिकट लिया दो यहाँ से 10-10 रुपए की। और इसके बाद ही आपको अंदर जाना है और ये मात्र 3 घंटे के लिए वैलिड होगा। उसके बाद अगर आप प्लेटफॉर्म पर पकड़े गए तो आपके पुस्तक पर तीक्ष्ण प्रहार किया जाएगा GRP के द्वारा। ये स्कैनिंग सेंटर जहाँ पर आपका बैग और लगेज वगैरह स्कैन होता है। उसके बाद जब आप ऐसे आएंगे बाहर की तरफ, मतलब अंदर की तरफ, तो ऐसे ऊपर देखिए बोर्ड लगा हुआ है 16, 15, 14 ऐसे करके 6 नंबर तक प्लेटफॉर्म के लिए ऊपर ऐसे जाना है। ये देखो इसकी हाइट बहुत कम है, <laughs> ये थोड़ा नीचे है, आप उछलेंगे इसको टच कर पाएंगे, बट कलाकृतियाँ बहुत बेहतरीन बनाई गई है।
Platform पर आ रही है। धन्यवाद। May I have your attention please? Train number 04434 Rewari Junction
platform number 1 to 6 इधर, बाकी के आगे
special Delhi Cantt is arriving on platform. यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 04434 रेवाड़ी जंक्शन से Delhi junction special via Gurgaon Delhi Cantt 15 number.
उधर है प्लेटफॉर्म नंबर 1। और इधर देखिए आप, धीरे धीरे मूव करके दिखाता हूँ मैं आपको। इधर रेलगाड़ियों का मेला लगा है, इतनी सारी रेलगाड़ी train है, देख रहे हैं।
19 प्लेटफॉर्म के विस्तार के साथ तकरीबन 250 ट्रेनों का यहाँ से रोजाना संचालन होता है। इतना ही नहीं, आधुनिकता के साथ भी स्टेशन पूरी कदम ताल करता नजर आता है। सैकड़ों वर्ष पुराने इस स्टेशन से स्वतंत्रता आंदोलन के किस्से स्वाभाविक हैं। वैसे भी दिल्ली स्वतंत्रता आंदोलन का केंद्र भी रही थी। उस दौर में देश के विभिन्न हिस्सों से स्वतंत्रता सेनानी रेल से यहाँ पहुँचते थे। महात्मा गांधी भी पहली बार दिल्ली रेल मार्ग से यहाँ पहुँचे थे। इतिहासकार बताते हैं कि 12 अप्रैल 1915 को शाम में वह purani delhi railway station पर पहुंचे थे।
मोरी गेट के लिए इधर जाना है, कश्मीर गेट के लिए इधर जाना है। आधे इधर जाओ और आधे इधर आओ, बाकी मेरे पीछे आओ। सबको सुविधा के लिए यहाँ पे एस्केलेटर भी लगाया गया है और ये अभी बंद हो गया तो सुविधा नहीं, यहाँ पर आपको दुविधा होगी। फ़िलहाल हो सकता है कुछ रीजंस की वजह से बंद हो, लेकिन ये जो बंद होता है तो आप यकीन मानो सीढ़ी से ज़्यादा इसमें आपको आपकी ऊर्जा खर्च होती है और आपको कितना बुरा लगेगा ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए जब भी आपको एस्केलेटर बंद मिले। यह है पुरानी दिल्ली का रेल यार्ड और सामने जो train आप देख पा रहे हैं ये है दिल्ली टू माता वैष्णो देवी कटरा तक जाती है और ये रेल यार्ड में आई है क्लीनिंग के लिए। यहाँ पे सफाई होगी, मेंटेनेंस होगा और उसके बाद ये दोबारा यहाँ से train ये रन होती है। यहाँ पे एक प्याऊ केंद्र है, जैसे हर जगह स्टेशनों पे प्याऊ केंद्र होते हैं, मैंने आपको दिखाया था कई सारे तो ख़राब पड़े हैं जो बंद पड़े हैं, लेकिन यहाँ वाला प्याऊ केंद्र चालू है। और सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ का जो पानी है आप समझो रेलवे के पानी से भी बढ़िया है, जो आप IRCTC का रेल नीर लेते हो उससे भी अच्छा है। और अगर आपके पास बोतल है 1 लीटर की तो 5 रुपये लेंगे ये RO और ठंडा पानी मिलेगा। और अगर आपके पास बोतल नहीं है तो आपको 10 रुपये देंगे, जिसमें आपको बोतल भी देंगे और RO ठंडा पानी भी मिलेगा। तो कोशिश करें कि आपको ये पानी मिले तो ज़्यादा अच्छा है। 16 नंबर प्लेटफॉर्म पे नीचे की तरफ आपको ऐसा कुछ डिज़ाइन दिखेगी, खूबसूरत सी डिज़ाइन, और ये है कश्मीरी गेट की तरफ। और 1 नंबर की तरफ आप जाएंगे तो चांदनी चौक की तरफ जाएंगे और 16 नंबर की तरफ आएंगे एग्जिट की तरफ तो आपको मिलेगा चांदनी चौक। और ऐसे कुछ कलाकृतियाँ आपको दिखेंगी। बताइए आपको कैसी लग रही है कलाकृतियाँ? हाँ, यहाँ पे ये बात ज़रूर है कि पानी भरा हुआ है और कई सारे यहाँ पे डस्टबिन भी है जो टूटे हैं, लेकिन प्लेटफॉर्म आपको दिखाता हूँ, ऐसा कुछ प्लेटफॉर्म है जो साफ़ सुथरा है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे कूड़े हैं, गंदगी है, ऐसा नहीं है, साफ़ सुथरा प्लेटफॉर्म है। और यहाँ पे फूड कैटरिंग भी है तो आप इसका भी लाभ उठा सकते हैं। हर एक चीज़ का रेट भी लिखा हुआ है सामने। और यहाँ पर रेल नीर की बोतलें देखिए, जो कहते हैं कि जिस भी train में रेल नीर नहीं होता, देख रहे हैं हर जगह रेल नीर की ही बोतलें आपको मिलेंगी। यह है प्लेटफॉर्म नंबर 16 और यहाँ पर देख सकते हैं प्लेटफॉर्म पर बगल बगल से गंदगी निकाल के बीच में रख दिया गया है।
उत्तर रेलवे धरोहर समिति के दस्तावेज में छोटे से भवन के रूप में जब railway station था तो उन दिनों यह भवन दिल्ली दरबार, स्वतंत्रता आंदोलन व विभिन्न सांस्कृतिक व राजनीतिक घटनाओं का भी साक्षी रहा है। 1911 में तृतीय दिल्ली दरबार के अवसर पर यहाँ 140 ट्रेनें पहुंची थी, जो एक कीर्तिमान है।
ये स्टेशन का एंड पॉइंट, जैसे हर स्टेशन पे आप देख सकते हैं लगेज की कोचेज जो है यहीं पे लगते हैं और ये सारे लगेज हैं उस पर इस पर लोड होते हैं और फिर वो जाते हैं। तो ये स्टेशन का एंड पॉइंट है। यहाँ से आप देख सकते हैं आगे कोई प्लेटफॉर्म नहीं है, आगे सारी गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं मेंटेनेंस के लिए और साफ सफाई क्लीनिंग के लिए।
देखो यहाँ पर एक RO filter plant भी लगा हुआ है स्टेशन पर ही। ये देखें दो बड़ी बड़ी टंकियाँ हैं और यहाँ से पाइप भी लगी हुई है और ये पाइप के माध्यम से आगे पानी जाता है। और जो रेल नीर वगैरह आप देख सकते हैं वो लोड हो रहा है ना train में, ये देखें ऐसे फिल्टर होके पानी जाता है इसमें। देखिए ये रोड है और ये रोड पर ही train खड़ी है, देख सकते हैं आप। आपको भी पता है कि train रोड पर भी चलती है, तो आप देख लीजिए train रोड पर भी चलती है। ऐसा रोड नहीं है, मैं मजाक कर रहा था। यहाँ पे देखो रेलवे पटरियाँ हैं जो रोड के बिल्कुल सिमिलर हैं, बराबर है। तो इस पर ट्रेनें खड़ी हैं क्योंकि ये यार्ड है तो यहाँ पे मेंटेनेंस वगैरह होता है। ये है कोचों का हॉस्पिटल जिसे कहा जाता है कोच केयर सेंटर। यहाँ पे सारे बीमार कोच जो है वो यहाँ पे आते हैं, उनकी दवा दारू होती है। ये अब हम एग्जिट की तरफ, इधर से हमने एंट्री करी थी और इधर से हम एग्जिट कर रहे हैं। इधर देखें संविधान के निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब हैं और उधर महर्षि वाल्मीकि जी हैं और निकास द्वार चांदनी चौक के लिए। तो दोस्तों पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें।